ओके, तो टाइम एंड वर्क में ये हमारा पार्ट थ्री हो रहा है और पार्ट थ्री में आ, हम स्टार्ट कर रहे हैं बेसिक क्वेश्चन से, ठीक है। देख लेना इसके अंदर हमें क्या अप्रोच लगाना है। बेसिक बात है कि ये जिस टाइप के क्वेश्चन है इसमें अप्रोच क्या लगाना है, इन अप्रोच के बेसिस पे आप बाकी के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। तो जितने क्वेश्चंस मैं टाइम एंड वर्क में करवा रहा हूँ, आप अगर उतना भी करके जाते हो that is sufficient for your exams. Let's see. हाँ, तो क्वेश्चन है कि Murali Murali can do Murali can do work in 30 days. Okay, Murali can do a work in 30 days and Sinu do the same work same work in 45 days. Murali started the work started the work and Sinu replaced Sinu replaced after 14 days. In how many in how many days from the beginning 80% of the work will be completed? Okay, so आपने क्वेश्चन तो साथ के साथ रीड कर लिया होगा, तो क्वेश्चन एक बार मैं फिर रीड कर देता हूं आपके लिए। क्वेश्चन क्या है देखिए, कह रहा है कि Murali can do a work in thirty days. Murali जो है वो थर्टी डेज में काम करता है सेम काम। वहीं पे सीनू जो है वो सेम काम को फोर्टी फाइव डेज में करती है। तो पहले तो मैं ये लिख देता हूं कि मुरली जो है वो किसी काम को फोर्टी फाइव सॉरी थर्टी डेज में करता है, ठीक है। एक सेकेंड, थर्टी डेज में करता है, और जो हमारा सीनू है वो उसी काम को फोर्टी फाइव डेज में करता है।
उसके बाद कह रहे हैं कि मुरली ने काम चालू किया, फिर सीनू ने उसे रिप्लेस कर दिया, उसको हटा दिया। कितने दिन बाद? 14 दिन बाद। फिर कहा जा रहा है कि in how many days from the beginning, so शुरुआत से लेके अंत तक में 80% काम करने में कितना टाइम लगेगा, ठीक है, ये पूछा गया है। तो देखो कुछ इस तरीके से है, इसको भी हम वैसे डायग्रामेटिकली बनाएंगे कि मान लो यहां से काम चालू हुआ और यहां से काम शुरू किया मुरली ने और यहां पे 14 डेज, तो इतना काम हुआ 14 डेज का, इतना काम मुरली ने किया, फिर मुरली ने, मुरली को सीनू ने हटा दिया और बाकी का काम जो है वो सीनू ने किया। फिर सीनू ने कितना काम किया, हमें रेस्ट ऑफ 80% काम की बात है, तो मान लीजिए कि यहां तक हमारा 100% वर्क है, यहां तक हमारा 80% ऑफ वर्क है, तो हमें जो टाइम निकालना है वो सिर्फ इतने तक का निकालना है, ठीक है। यहां तक का जो काम है वो मुरली ने किया है और यहां से यहां तक का काम अब सीनू करेगी, ठीक है। सो हमें टोटल टाइम निकालना है, 14 डेज तो इतना है, अगर हम इतना टाइम निकाल लें कि सीनू ने कितना काम किया, कितने दिन में किया, तो हम दोनों को ऐड करके निकाल सकते हैं। सो बेसिक अप्रोच, अगर मुझे दिया हुआ है कि मुरली 30 डेज में काम करता है, सीनू 40 डेज में काम करता है, तो सिंपल अप्रोच ये है कि पहले ये निकाल लो कि टोटल काम कितना है, ठीक है, टोटल कितना काम है। तो टोटल वर्क मैं मान लेता हूं 90 यूनिट है, कितना, 90 यूनिट। सो अगर टोटल काम 90 यूनिट है और मुरली जो है वो 30 डेज काम करता है, तो यूनिट वर्क क्या होगा? So unit work, unit of, sorry, unit work of Murali is 90 by 30 unit per day. So इसको कैंसिल आउट करेंगे, which is equals to 3 unit per day. Similarly अगर हम यूनिट वर्क ऑफ सीनू निकालें, which is equals to 90 by 45 unit per day, which is equals to 2 unit per day. Okay, let's see. अगर मुरली जो है वो 14 डेज काम करता है और 90 यूनिट काम है और वो 3 यूनिट के हिसाब से काम करता है, तो अगर वो 14 डेज काम करेगा और एक दिन में वो 3 यूनिट काम फिनिश कर लेता है, तो इतने दिन में वो कितना काम फिनिश कर लेगा? 42 यूनिट काम तो मुरली खत्म कर लेगा। बाकी बचा हुआ काम है, बाकी बचा हुआ इतना काम है, लेकिन इतने काम में से मुझे सिर्फ 80% तक का ही चाहिए, तो मैं 90 का 80% निकालूंगा, तो which is equals to what, nine eight seventy two, seventy two unit काम, मतलब 90 यूनिट का 80% काम कितना है, 72 यूनिट। अब बहुत सारे स्टूडेंट ये बोलेंगे कि जब 80% ही काम करना था तो आपने स्टार्टिंग में ही 90 का 72 क्यों नहीं कर लिया। तो मैं ये कहना चाहता हूं, इन स्टार्टिंग मुरली जो है वो 30 डेज काम करता है और सीनू जो है वो 40 डेज काम करता है। Initially they are doing a constant work, okay, so this is 90 unit is a constant work. बाद में मुझे बोला गया कि हाँ उसने काम कर लिया तो 80% का बताइए, ऐसा कुछ है। तो मैं स्टार्टिंग में 80% एज्यूम नहीं कर सकता हूं, जब मैं काम निकाल लूंगा उसके बाद मैं एज्यूम कर सकता हूं। सो दैट्स वाई मैंने यहाँ पे पहले 90% लेके काम किया, क्योंकि हम कोई भी चीज पहले जो जितना अमाउंट ऑफ वर्क है उसके हिसाब से एज्यूम करते हैं। तो अगर, क्योंकि अगर मैं 72 यूनिट ले लेता, आप खुद ही सोचो, मैं 90 यूनिट के हिसाब से काम करूंगा, 90 यूनिट के हिसाब से which is my total work, और 72 unit which is my 80% of work, तो मेरा रेट ऑफ वर्क में बहुत फर्क आ जाता। लाइक यूनिट वर्क जो मैं निकाल रहा हूं यहाँ पर, ये जो यूनिट वर्क निकाल रहा हूँ, रेट ऑफ यूनिट वर्क, वो उसमें बहुत चेंज आ जाता, ठीक है। लाइक 72 के हिसाब से अलग चेंज आएगा और 90 के अलग से चेंज आएगा। तो मैं 72 के हिसाब से रेट नहीं निकाल सकता हूं, मैं उस वर्क के लिए रेट निकाल सकता हूं जो कि दोनों के लिए सामान्य है, कॉमन है, ठीक है। दैट्स वाई हम यहाँ पर 90 को ही एज्यूम करेंगे, बाद में उसको 70 मान के चलेंगे, 72 हम 80% निकालेंगे। नाउ सी, अब देखो तो 72 यूनिट में से 42 यूनिट काम तो मुरली ने कर लिया, कितना काम बच गया, कितना काम बच गया, 30 यूनिट। तो अगर 30 यूनिट काम बच गया है तो 30 यूनिट के काम के हिसाब से अगर हम देखें तो जो, अ, सीनू है वो 2 यूनिट काम खत्म कर देती है एक दिन में, तो 30 यूनिट काम को खत्म करने में कितना दिन लगेगा, विच इज 15 डेज, 15 डेज ही तो लगेगा, टू फाइव जा थर्टी, ठीक है, फिफ्टीन टू जा थर्टी, ठीक है। सो ये आ गया 15 डेज। तो टोटल 80% काम करने में उसको कितना दिन लगेगा, 29 डेज, ठीक है, which is your answer. I hope समझ में आ गया होगा आप लोगों को। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Okay, see, so your next question, question number 2, which is based on pipe and cistern. So pipe and cistern, ये भी हमारा टाइम एंड वर्क की तरह ही होता है, बट एक नया टॉपिक स्टार्ट हो रहा है टाइम एंड वर्क में, pipe and cistern. So let's see, अच्छा सा क्वेश्चन लेते हैं। एक क्वेश्चन है आपका कि टैप ए, एक टैप ए है, ठीक है, can fill, can fill in 15 hours.
ठीक है, tap A can fill, oh sorry, a tank, a tank in 15 hour, whereas, whereas, uh, tap B can fill, can fill the, uh, can fill that, uh, tank in 30 hour. Okay, if both taps are open या start same बात है, are open simultaneously, simultaneously in how many, in how many या how many नहीं लिख सकते, how much, how much, how much time the tank gets full. So question क्या कह रहा है, देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि हमारे पास दो टैप है, एक टैप ए है और एक टैप बी है, ठीक है। सो हमारे पास दो टैप है, एक ये और एक ये। ये हमारा ए वाला टैप है और ये बी वाला टैप है, जो दोनों टैंक को फिल आउट करते, भरते हैं। अब ध्यान से देखो, ये जो ए वाला है ये कितने घंटे में भर देता है, 15 घंटे में, और जो बी वाला है वो कितने घंटे में भर देता है, 30 घंटे में। तो ये मूर्खता मत करना कि दोनों मिलके, अगर बोला गया है हमसे कि दोनों मिलकर के अगर भरना चाहें तो कितने घंटे में टैंक को भर देंगे, तो ये वाली मूर्खता मत करना कि दोनों को जोड़ देता हूं इज इक्वल्स टू 45 हार। खुद ही सोचो, अगर ए अकेला 15 घंटे में भर देता है, बी अकेला 30 घंटे में भर देता है, तो दोनों मिलके क्या 45 घंटे लेंगे, बल्कि कम लेंगे यार। सो ये वाली गलती नहीं कर रहे। तो करना कैसे है, बिल्कुल टाइम एंड वर्क वाले तरीके से, ठीक है, बिल्कुल टाइम, टाइम एंड वर्क वाले तरीके से कि भाई 15 ले रहा है, 30 ले रहा है, कॉमन ले लेता हूं 30, ठीक है, कि भाई 30 लीटर भरना होगा, टैंक का यूनिट ले लिया कि 30 लीटर भरना होगा। तो अगर ए जो है वो 15 घंटे में 30 लीटर भरता है तो एक घंटे में कितना भरेगा, 2 लीटर। और तीस, अ, बी जो है वो टोटल 30 घंटे लेता है 30 लीटर टैंक को भरने में, तो इसका मतलब एक घंटे में 1 लीटर ही भर पाए। अगर दोनों एक साथ खोले जाएं तो वो टोटल 3 लीटर भर पाएंगे एक घंटे में।
अगर एक घंटे में वो तीन लीटर भर पा रहे हैं तो तीस लीटर को भरने के लिए वो कितना घंटा लेंगे? Ten hour, thirty by three which is equals to ten hour. So ये जो क्वेश्चंस मैंने कराए which is most important for your exams, बहुत इंपॉर्टेंट है। किस किस लीट के लिए इंपॉर्टेंट है मैं अभी फिर से बता देता हूं। हरियाणा लीट के लिए अगर आप देना चाहो उसमें भी आते हैं। हरियाणा के बाद अगर आप UPTU LEET देना चाहते हो उसमें भी आते हैं। इसके अलावा अगर आईपी देना चाहते हो सो आईपी में भी आ जाते हैं कभी कभार मैथ सेक्शन में। इसके अलावा अगर आप स्लाइड देना चाहते हो स्लाइड में भी पूछा जाता है। सो एप्टीट्यूड हर जगह आने वाले। इसके अलावा व्हेन आप बीटेक में एडमिशन लेते हो then aptitude is must. So aptitude हमेशा कभी भी भूलना नहीं है, हर टाइम काम आना है, हर टाइम हर एंट्रेंस में काम आना है aptitude. Even for after BTech अगर आप गेट के लिए बैठते हो तो गेट एग्जाम में तो भाई थर्टी मार्क्स का है। सो, ऐसा सिस्टम है। सो थर्टी मार्क्स तो एप्टीट्यूड से ही आ रहे हैं। सो, अच्छा है कि अच्छे से प्रैक्टिस कर लो। एक और पार्ट देखेंगे और which is the last part of our time and work. Okay, so I am going to end this meeting.